नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। आज हम बात करेंगे घाटी की, बात करेंगे जम्मू और कश्मीर की। जम्मू और कश्मीर में लगातार आतंकी हमले सेना पे हो रहे हैं, सुरक्षा बलों पे हो रहे हैं और वहाँ के पुलिस वालों पे भी हो रहे हैं। ऐसे में भारत के गृह मंत्री राजनाथ सिंह दो दिन के जम्मू-कश्मीर दौरे पे हैं और इसी बीच ये खबर आई है कि कुपवाड़ा में जो सुरक्षा बल हैं उनके ऊपर हमला हुआ है, जिसमें दो जवान घायल हो गए हैं। ये हमला तब हुआ जब सेना पेट्रोलिंग पे निकली हुई थी। पेट्रोलिंग के दौरान उनके ऊपर हमला हुआ और दो जवान घायल हो गए। आपको बता दें कि गृह मंत्री राजनाथ सिंह अभी श्रीनगर में हैं और कल वो कुपवाड़ा का दौरा भी करने वाले हैं और उनके दौरे से ठीक पहले जो सुरक्षा बलों पे आतंकियों का हमला हुआ है। उसके साथ ही आपको एक चीज़ सब बता दें कि 16 मई को सरकार ने आतंकियों के खिलाफ हो रहे ऑपरेशन को रोक दिया था, जिसके बाद लगातार हमले बढ़ते चले गए। ये हमला भारत और पाकिस्तान के बीच हुए संघर्ष विराम के समझौते के ठीक चार दिन बाद हुआ है। यानी चार, आज से महज चार दिन पहले ही भारत और पाकिस्तान के बीच संघर्ष विराम का समझौता हुआ था। उसके बाद भी हमले नहीं रुके और आज फिर से हमला हुआ है। और गृह मंत्री राजनाथ सिंह इस समय जम्मू और कश्मीर में है, ऐसे समय में ये हमला हुआ है। सवाल खड़ा होता है कि आखिर कब तक सरकार की उदारता का जो खामियाजा है वो हमारे जवान चुकाते रहेंगे, क्योंकि जम्मू और कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने कहा कि इस समस्या का समाधान गोली और बंदूक से नहीं बोली से हो सकती है, लेकिन यहाँ पे अगर एक तरफ से गोली नहीं चलती है और दूसरी तरफ से गोलियों की जो तादाद है वो बढ़ जाती है, यानी कि लगातार हमले और तेज़ हो जाते हैं अगर सेना अपने ऑपरेशन को रोकती है आतंकियों के खिलाफ। तो आखिर कब तक सरकार की इन नीतियों का खामियाजा जो है हमारे जवान भुगतेंगे? कब तक जवानों के ऊपर ऐसे हमले होते रहेंगे और सरकार शांति बनाने के लिए बोली की बात करेगी, गोली से बात नहीं करेगी? सवाल बड़ा है, लेकिन देखना ये होगा कि आखिर इस पूरे मामले पे राजनाथ सिंह किस तरीके की रणनीति अपनाते हैं और किस तरीके से इस पूरे जो घाटी का माहौल है उस पर कंट्रोल पा सकती है भारतीय सेना। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरें हम आपको फेसबुक और यूट्यूब के जरिए पहुंचाते रहते हैं। हमारा वीडियो अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।